Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए प्रॉफिट दस गुना एक हिडन जेम हमने बात करी थी, आज से दो दिन पहले ही हमने ये बात करी थी। प्रॉफिट दस गुना, आप हैरान हो जाओगे देख के, लेकिन मैं आपको ये कहूँगा ये कैलकुलेशन जो है आप भी कर सकते हो इजीली। एग्जैक्टली नहीं मैं कहूँगा पूरा का पूरा, यानी कि एग्जैक्ट फिगर आपको देनी है, एक एस्टिमेशन आप भी यहाँ पे कर सकते हो कंपनी के नतीजे देख के। देखिए हिडन जेम, क्या मौका इन्वेस्टमेंट का है। बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में आएंगे, लेकिन मैं आपको सबसे पहले यही कहूँगा, आप अगर रिटेल इन्वेस्टर हो तो अपने अपने आप को रिटेल इन्वेस्टर नहीं समझें, अपने आप को एक प्रोफेशनल इन्वेस्टर की तरह काम करें। अब आपको कि ये क्या मतलब है, देखिए रिटेल इन्वेस्टर की बहुत सारी छोटी छोटी मिस्टेक्स होती है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो लर्निंग को प्रायोरिटी नहीं देता, रिस्क मैनेजमेंट को प्रायोरिटी नहीं देता। इन दोनों चीज़ों को जब आप हटा दोगे तो आप प्रोफेशनल इन्वेस्टर की कैटेगरी में आ जाओगे। अब प्रॉफिट दस गुना हिडन जेम, कौन से स्टॉक की मैं बात कर रहा हूं जरा देखिए। VST tillers tractors limited 2000 के लेवल तक अभी ये गया था, अभी मार्केट आज थोड़ा सा डाउन आई है, प्रॉफिट बुकिंग डेफिनेटली पीक पे देखने को मिल रही है। अभी वीएसटी टिलर्स, अगर आपको मैं ये नंबर्स दिखाऊंगा ना तो आप हैरान हो जाओगे। फरवरी 6 को जब हमने वीडियो क्रिएट किया था हिडन जेम फाउंड का, तो आप जब इसको तसल्ली से देखोगे तो यहाँ पे जिस तरीके से हमने इसकी अक्टूबर की सेल देखी थी, हमने इसकी नवंबर की सेल देखी थी और दिसंबर की, इन तीनों क्वार्टर्स की सेल को कंपैरिजन किया था। अब आप खुद देख सकते हो, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, ऊपर आई बटन पे जाके देख सकते हो कि किस तरीके से हमने इसको कंपैरिजन किया था और उसके बेसिस पे एक मैं कहूँगा आगे की सिचुएशन बता दी भाई प्रॉफिटेबिलिटी रेवेन्यू यहाँ पे बढ़िया ग्रो कर सकता है। और आज ये वीएसटी टिलर जिसकी हम बात कर रहे हैं उसके नतीजे सामने आए, अभी तीन सवा तीन बजे ये नतीजे सामने आए। जरा नंबर्स देखिए, आप हैरान हो जाओगे देख के भैया किस तरीके से सिचुएशन चल रही है। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि जो ये हिसाब किताब अगर हम जैसे लोग बेसिक उसमें लगा पा रहे हैं तो सोचिए बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो होते हैं वो तो एक एक उनको ये पता है कितने ट्रैक्टर बिके, कितने रेट पे बिके, कितना टैक्स इन्होंने दिया, वो सब कुछ हिसाब लगा के बैठते हैं क्योंकि वो प्रोफेशनल लोग हैं और भाई कमाई डेफिनेटली होगी होगी, उसी के बेसिस पे उनकी इन्वेस्टमेंट होती है। अब जरा इसको देख लीजिए अब आप खुद, जिस तरीके से हमने पिछले तीन महीनों में देखा था कि पिछले साल के कंपैरिजन में बढ़िया रेवेन्यू जो है, सेल जो है बढ़ी है, सेल बढ़ी है, क्योंकि ऑटो सेक्टर में सबसे अच्छी बात ये होती है महीना खत्म होती है आपके अगले महीने के स्टार्टिंग में पिछले महीने की सेल्स आ जाती है। मतलब अभी जब फरवरी स्टार्ट हुआ तो जनवरी में जो भी माल बिका उसके नंबर्स आपके सामने होते हैं, तो आप पिछले साल से कंपेयर कर सकते हो। उसी तरीके से दिसंबर का, उसी तरीके से अक्टूबर नवंबर का, ऐसे आपके सामने रिपोर्ट्स होती है। तो जरा देखिए यहाँ पे पिछले साल के अगर रेवेन्यू को आप देखते हो, जरा देखिए तसल्ली से, लास्ट ईयर कितना था, ये सारे लैक्स में नंबर्स हैं, अगर मैं इनको करोड़ में कन्वर्ट करके ये वीएसटी टिलर्स की हम बात कर रहे हैं, 127 करोड़ के नंबर सेल थी। इस बार कितनी होगी ये 217 करोड़, यानी कि 90 करोड़ जो सेल्स में रेवेन्यू में आप फर्क देख पा रहे हो, 90 करोड़ सोच रहे हो आप इसके हिसाब से कितना है ये 127 से प्लस 90 करो आप, देखो बढ़िया भाई। अब एक्सपेंसेस भी कंपनी के बढ़े हैं, 122 करोड़ से 177 करोड़ के आसपास तक एक्सपेंसेस गए हैं। अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स ही मैं देख लूं तो 4 करोड़ से सीधे 40 करोड़ पहुंच गए। देखिए आप नंबर्स को देखिए कितना, 4 से सीधे 40 करोड़ प्रॉफिट बिफोर टैक्स। अब आपको तो मजेदार है। प्रॉफिट फॉर द पीरियड देखेंगे तो तीन साढ़े तीन करोड़ से 30 करोड़ के आसपास पहुंच गया। देखिए छोटा स्टॉक जरूर है, लेकिन इन नंबर्स को आप देखोगे आपको यार ये तो बहुत ही बढ़िया नंबर्स है यार, ये तो बेहतरीन नंबर्स है। लेकिन आगे देखिए अगर मैं पूरा का पूरा प्रॉफिटेबिलिटी आपको दिखाऊं, यहाँ पे जो comprehensive income for the period यहाँ पे दिखाया वो 30 करोड़ है, जो कि पिछले साल मात्र ती, तीन करोड़ था। तो 3 करोड़ से 30 करोड़ पर जाना, आप सोचिए अच्छी बात है या नहीं है? मैं तो ये कहूँगा भाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है ये तो। अर्निंग पर शेयर देख लीजिए किस तरीके से 4 रुपए का अर्निंग पर शेयर पिछले साल था, इस बार 36 रुपए का अर्निंग पर शेयर है। मतलब 10 गुना भी मत लगाइए, 9 गुना लगा लीजिए, 9 टाइम्स लगा लीजिए, आपको नंबर अच्छा लगा नहीं लगा? तो यही, क्योंकि इस बार लोग शहर छोड़ के गांव गए हैं तो ट्रैक्टर, वीएसटी के ट्रैक्टर आते हैं, दूसरी वीएसटी के टिलर्स आते हैं, और टिलर्स में इसकी सेल जबरदस्त है। अगर मैं वीएसटी को अभी छोड़ दीजिए साइड में, ट्रैक्टर की सेल उठा लीजिए आप इसी जनवरी जनवरी की, बाकी तो छोड़िए दिसंबर तक का नंबर, अभी जनवरी की सेल उठा लीजिए, कितने लोगों ने यहाँ पे ट्रैक्टर्स खरीदे हैं। ये महिंद्रा एंड महिंद्रा के ट्रैक्टर्स देखिए, एस्कॉर्ट्स के ट्रैक्टर देखिए। अब ट्रैक्टर की बात जब करते हो तो भाई कुबोटा का ट्रैक्टर देखिए, अब आप न्यू हॉलैंड के ट्रैक्टर ट्रैक्टर आप देखिए, तो अलग अलग कंपनीज हैं, खूब सारी सेल यहाँ पे ट्रैक्टर की हुई है। मतलब एग्रीकल्चर के ऊपर जो है अभी कोरोना के बाद, पोस्ट कोरोना बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पे इक्विपमेंट्स की बिक्री हो रही है। सोचिए जरा, अब आपको कि हाँ भाई बहुत ही बढ़िया बात है। अब देखिए नंबर्स आपने देखे, अब नंबर्स के अलावा जब लास्ट टाइम पे भी हमने बात करी थी इस स्टॉक के टेक्निकल्स की, टेक्निकल्स मैं आपको हमेशा कहता हूँ भाई टेक्निकल्स पे आपका हमेशा जोर रहना चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए एक बहुत बड़ा हथियार है एक रिटेल निवेशक के लिए। देखिए मार्केट में एक बात हमेशा ध्यान रखें, लर्निंग को हमेशा प्रायोरिटी देनी है, और मार्केट में अगर आप कभी भी स्टॉक खरीदने जा रहे हो तो उससे जुड़े हुए रिस्क को सबसे पहले समझो। अब आपको कि उससे जुड़ा हुआ रिस्क मतलब, मतलब ये मान के चलिए जैसे यहाँ पे आपने देखा इंपल्स बनी, करेक्शन आई, अब आप एंट्री कर रहे हो और ये स्टॉक यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ पे आपको मिल रहा है, ये नाइन्टी का है, दस रुपये का आपका रिस्क है। आप उस स्टॉक में उतना ही पैसा लगाएं, उस स्टॉक में उतना ही पैसा लगाएं जितना आप अफोर्ड कर सकते हो रिस्क। अब आप कहोगे सपोज मैं इस स्टॉक में, अब क्योंकि भाई अगर यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया तो मैं बाकी स्टॉक में भी तो मुझे इन्वेस्ट करना है, तो इसी हिसाब से चलूंगा ना, समझ रहे हो, ताकि मैं अगली, अगली फाइट फिर लड़ पाऊँ, अगला इन्वेस्टमेंट फिर कर पाऊँ, उतना पैसा मुझे बचा के रखना है। सोचिए इस बात को, हमेशा सोचिए इस बात को, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर इस पे गलती करता है। मैं बार बार आपको कहता हूँ कि ये पार्ट जो है अगर आपने अपने आप को कंट्रोल कर लिया, अपने इमोशंस को कंट्रोल कर लिया, अपने पैसे को इन्वेस्ट करने का सही तरीका देख लिया कि भाई, और रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर मेजर फोकस रखा, तो कभी मार्केट में आपको डर नहीं लगेगा। आपको ये नहीं होगा कि मैंने पैसे गंवाए, क्योंकि आप कैलकुलेटेड रिस्क के हिसाब से चलते हो। अब आपने देखा इंपल्स बनी, करेक्शन बनी, अब मेरा रिस्क है सौ रुपये में, हंड्रेड रुपीज़ में मैं इसको खरीद रहा हूँ और मेरा रिस्क ओनली कितना है, थाउजेंड रुपीज़, तो मैं उसी हिसाब से जो है शेयर खरीदूंगा। सौ का है, थाउजेंड का रिस्क है, दस रुपये का मेरा रिस्क है, तो मैं कितने हंड्रेड ही खरीदूंगा ओनली, समझ रहे हो, क्योंकि I can only risk thousand rupees with this particular stock, with this particular investment. अब जैसे जैसे सिचुएशन पॉजिटिव आ जाएगी तो उसके बाद मेरी जो ट्रेड है वो नई तरीके की, क्योंकि अब मैं ब्रेकआउट के लिए यहाँ पे बढ़ा रहा हूँ तो मेरा स्टॉप लॉस भी ट्रेल होगा, नई मेरी एंट्री होगी तो उसका स्टॉप लॉस उसी हिसाब से होगा। अब उसी तरीके से जरा यहाँ पे देखिए, इंपल्स बनी और पिछले कुछ टाइम से करेक्शन चल रही है। क्या ये करेक्शन अब रिजॉल्व होके लंबी रैली आएगी? भाई ये नंबर्स तो बहुत अच्छे हैं, अगर ये रैली आएगी तो फिर ये यहाँ नहीं रुकने वाला, फिर ये जाएगा सीधे बत्तीस सौ, बत्तीस सौ तीन हज़ार के लेवल पे, मतलब दो हज़ार से तीन हज़ार जाना कोई मामूली बात लगती है आपको? अब आप कहोगे ये तो बहुत ही ज़बरदस्त, दो हज़ार से तीन हज़ार जाना मतलब फिफ्टी परसेंट का गेन भाई आराम से हो सकता है और विद इन मंथ्स हो सकता है, कुछ ही महीनों के अंदर ये गेन हो सकता है। और क्यों? क्योंकि भाई इतने ज़बरदस्त नंबर हैं तो आपके सामने नंबर्स आएंगे और नंबर्स का जो नंबर्स का आंकड़ा था मैं ऑलरेडी आपको दे चुका हूं। अब साथ के साथ देखिए, सबसे अच्छी बात मुझे यहाँ पे जो लगी वीकली चार्ट्स पे वो ये है, बुलिश क्रॉस बन चुका है। बुलिश क्रॉस के साथ साथ 200 SMA की लाइन से ऊपर ही प्राइस अभी है। अगर क्या होता है कि जब तक प्राइस इससे नीचे होता है ना किसी भी टाइम फ्रेम पे, तब तक ये लगता है कि ये रेजिस्टेंस का काम करेगा, लेकिन जब एक बार प्राइस इससे ऊपर चला जाता है तो फिर इसका काम हो जाता है सपोर्ट का, रिवर्स हो जाता है। और साथ के साथ ट्वेंटी EMA ने 200 को पार कर लिया, अब फिफ्टी EMA भी 200 को पार कर रही है, तो तैयारी बड़ी है और रिजल्ट सामने आ चुका है। और मुझे लगता है कहीं ना कहीं अब ये एरिया अगर 200 के अगर मान लो मार्केट थोड़ा करेक्ट होती है, मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि मार्केट अगर ऑल पीक पे है, मार्केट करेक्ट होती है और आपको ये धीरे धीरे करके इन रेंजेस में मिलता है, तो क्योंकि ये लॉन्ग के लिए रेडी हो रहा है, लॉन्ग टर्म के लिए रेडी हो रहा है, तो ये पूरी की पूरी एक रेंज है जिस रेंज में अभी ये ट्रेड कर रहा है 2000 से लेकर 1600 के आसपास की ये रेंज है। तो इसमें अप डाउन अभी चल रहा है और धीरे धीरे डिमांड जरूर बढ़ती हुई जा रही है और मुझे लगता है कहीं ना कहीं स्टॉक में बड़ी रैली आने वाले टाइम पे आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन ये मंथली और वीकली टाइम फ्रेम जो कि बड़ा टाइम है और जहां पे आपका डीप जो है वो 1500 की ये बॉटम रेंज है, देखिए जरा। लेकिन 200 बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, इस बात को हमेशा ध्यान रखें। और लेकिन आज रिजल्ट जो है वो बहुत ही बेहतरीन आया है, तो कल के लिए अपॉर्चुनिटी बनती हुई दिख रही है। जरा देखते हैं इस अपॉर्चुनिटी को, क्या ब्रेकआउट होगा। देखिए जरूर ऊपर क्रॉस किया था लेकिन वापस आज की डेट में मार्केट डाउन आई तो सेलिंग भी देखने को मिली है। लेकिन अब अगर ये यहाँ से रिवर्स होता है सिचुएशन, यानी कि पॉजिटिविटी आती है, तो ये ब्रेकआउट आपका सक्सेसफुल होने वाला है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से। देखिए यानी कि जो 2000 का एरिया आपका है ना, अब ये एंट्री एरिया बनने वाला है, क्योंकि यहाँ पे बहुत तेज़ी से देखिए, बहुत तेज़ी से ये बहुत तेज़ी से भागा था और ये करेक्शन सामने, करेक्शन का रेजोल्यूशन आपके लिए फ्रेश एंट्री पॉइंट और मजबूत एंट्री पॉइंट। अब होगा क्या, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट, इसको मिस मत कीजिए। देखिए यहाँ पे अब जैसी ये करेक्शन रिजॉल्व होगी ना, तो आपके स्टॉप लॉसेस इस लेवल पे आ जाएंगे, जो ये जॉइंट बनेगा ये लेवल आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। जिसने यहाँ पे एंट्री करी थी उसका ये स्टॉप लॉस था, और जैसे ये रिजॉल्व होगी चीज़ें तो उसका स्टॉप लॉस भी उठ के और ऊपर चले जाएगा। ये सब चीज़ें तो गोल के बेसिस पे होती है। तो फिलहाल उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आएगा। VST tillers and tractors की हमने बात करी, जिसका प्रॉफिट 9 से 10 गुना प्रॉफिट जिसने दिखाया धमाकेदार और हिडन जेम मैं इसको कहूँगा। क्यों कहूँगा वो आप देख लीजिए, क्योंकि स्टॉक ने भाई टिलर्स एंड ट्रैक्टर्स की सेल ही इतनी हुई है तो प्रॉफिट भी आपको देखने को मिल रहा है। और वो नंबर्स अब ज़रा सोचिए, जब हम खाली न्यूज आर्टिकल से उठा के इतनी सेल हुई, इतनी सेल हुए, वो नंबर आपको दिखा सकते हैं, तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बड़े-बड़े वो क्या करते होंगे सोचिए। कई बार आप सोचते हो ना कि रिजल्ट आ गया, प्रॉफिट तो बहुत बढ़िया हुआ और शेयर में जंप नहीं आया, तो जिन शेयर को लोग ट्रैक कर रहे होते हैं उनका पूरा कैलकुलेशन वो रखते हैं, तो इसीलिए आपको दिखता है कि सब कुछ पहले ही हो चुका होता है। सोचिए रिजल्ट आने से पहले ही हो चुका होता है सब कुछ, क्योंकि वो महीना खत्म होती है अपनी कैलकुलेशन स्टार्ट कर देता है। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लो, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.